Hello students and good morning all of you बच्चो आज के इस वीडियो में हम हमारा न्यू चैप्टर कंटिन्यू करेंगे हमारा चैप्टर 9 नन्य हे प्रेरक कोके स्टुरेंट्स नन्य हे प्रेरक यानि ऐसे नन्य हे बच्चे कम उम्रे के बच्चे जो हमारे लिए प्रेरना के श्रोथ है जिनने देख कर, जिनने सुनकर घमें हमारी लाइफ में प्रेरना मिलेगी पाट की ओर सिर्षक पढ़कर अनुमान लगाए इस पार्ट का नाम नन्य हे प्रेरक क्यों रखा गया होगा या पाट किस बारे में होगा आओ पढ़ें प्रत्येक वर्स भारत सरकार और भारतिये बाल कल्यार परिशत की ओर से रास्टिये वीर्दा पुरुषकार दिये जाते हैं इसके लिए देश भर से अधिकतम 25 वच्चों को चुना जाता है जो अपने साहस और बहादुरी से दूसरों के लिए प्रिणा बने होते हैं उन्हें गर्टंत्र दिवस के अवसर पर रास्टिये वीर्दा पुरुषकार से सम्मानित किया जाता है अब यहाँ पर क्या बोला जाना बटा और भारती बाल कल्यार परश्ट की और से रास्टिये वीर्दा पुरुषकार दिया जाता है ऐसे उन 25 वच्चों को देज भर से सुना जाता है जिन्होंने अपनी साहस और बहादुरी से दूसरों के लिए प्रिणा बने है उन्हें गरतंते दिवस के अउसार पर रास्टिये वीर्दा पुरुषकार से संबानित किया जाता है याई ऐसे बच्चों को वीर्दा पुरुषकार दिया जाता है हमारी भारत सरकार की और से और भारती है बाल कल्यार परश्द की और से बहादुर बच्चों को रास्टी विटा पुरुषकार से सम्मानित करने का सिलसला 1957 में सुरू हुआ था 1957 में गांधी जहनती पर दिल्ली के राम लीना मैदान में आयूसित एक कारक्रम में प्रधानमंदी पंडी जवाहरलाल नहरू सामिल हुए थे कारक्रम सुरू होने के बाद अचानक सामियाने में आग लग गई और उसमें तकरीबन सौ लोग फस गए थे तब चौदा वर्स के बच्चे हरिचंद महरा ने समझदारी का परच्छा देते हुए सामियाने के एक हिस्से को अपने चाकू से खांट लिया जिससे लोगों के निकालने का रास्ता बन सका हरिचंद की बहादूरी से प्रेरित पेज नंब बहादूर बच्चो को रास्ती विर्दा पुरुषकार से सम्मानित करने का सिलसला 1957 में सुरू हुआ था यानि हमारे देश में यह सिलसला जिसमें बहादूर बच्चो को सम्मानित किया जाए या रास्ती विर्दा पुरुषकार सन 1957 इश्वे में सुरू हुआ था 1957 में गांधी जेन्ती पर दिल्ली के रामलीला मैदान में आयूसित एक कारिक्रम में प्रधानमंती पंडिस जवाला नहरू सामुल हुए थे और कारिक्रम सुरू होने के बाद ही अचानक साम्याने में आग लगी यानि अचानक उस संभू में आग लग गई और उसमें तक्रीबन सो लोग फस गए जिसमें एक चौधा वर्ष के बालक हरीचन वहरा ने समझदारी का परचाय देते हुए साम्याने के एक हिस्स्यों को च परशकार देने की घोशना की यानि 1957 में हमारे देश में यह राष्टी विर्था परशकार देने का सिलसला सुरू हुआ था क्योंकि पंडित ना जवाहला नहरू बटा उस समयाने में सामियाने में सामिल हुए और अचानक उस सामियाने में आग लग लग जिसमें सौ लोग थे वहां पर एक हरिशन नाम का एक बाला था चौदा वर्ष का जिसने अपनी सूजबुच का परशा देते हुए अपनी चाकू से उस साम्याने के एक हिस्से को काट दिया तब जाके पंडित नहरू ने उसी तरह के दूसरे बच्चों को राष्टी विर्दा परुषकार दे को रास्टी विर्दा परिशकार से संभानित किया जा चुका है जिनमे 33% लड़्किया सामिल हैं अब इन परुषकारों में पदक के प्रमाडपत्र और नगत परुषकार संभलेथ होते हैं पदक यानि हमको जो दिये जाते हैं प्रमाडपत्र जो सार्टिपिकेट दी जात आपको और नगत पुरुषकार यानि कैश चो दिया जाता है मनी दी जाती है इसके अलावा सरकार की और से हर बच्चे की पढ़ाई में मदद की जाती है भारती बाल कल्यार परशद के अनुसार अपनक लगबक एक हजार बहादुर बच्चों को रास्टी विर्दा यां शामिलें यहां कुछ ऐसे ही बहादुर बच्चों से संबंदित कुछ समचार दिये गए हैं जो समचार पत्रों में छपपे थी इन समचारों को पढ़कर आपको साहसी बच्चों के किस्से जानेंगे जिन्नों ने अपने साहत, सयाम और सूजबूच के दम पर कई जि इन समचारों को पढ़कर आपको साहसी है बहादुर बच्चों के बारे में जान सकोगे जिन्नों ने अपने साहत, सयाम और धीरच और सूजबूच के दम पर कई जिन्दियां बचाई गर्तन दिवस पर राजधानी दिल्ली में हुए समारों में इन बच्चों को राष्ट एक बाग उत्राखर्ण में रहने वाले सूलाह वर्श ये अरजुन के घर में घुसाया, घर में बाग को देकर अरजुन की मां बहोस हो गई, पर ऐसी सिदी में अरजुन ने समचदारी और सूजबूच से काम्यवा कमरे में गया और एक हसुआ ले आया, च्योंकि दूर से बाग को दिखाने और डराने के लिए हसुआ चोटा था, इसलिए उसमें रंडे की मदद से हसुआ बाग की और किया, ऐसा करने से बाग उसकी मां के पास नहीं जा पया, ऐसा अरजुन ने तब तक किया, जब तक कि बाग के गाउंवाले वहाँ पर नहीं आ गए, लोगों क कि यहां पर कि नियूस पेपर में कैच अपा एक सोलह वर्षी अर्जुन ने अपनी मा को बचाया वेटा किस से बचाया बाग से वह बाग उसके घर में घुस गया वाच आयता तो डर जाता क्यूंकि उसी बाग को देखकर उसकी मा वहां पर बिहोस हो जाती है लेकिन वर्षीय सिवं पे टूचिता ने अपने विद्याला के दो विद्यार्थियों के एक बस त्रें डुर्गटना में जान बचाई बस से विद्याला जाते हुए उसने देखा कि एक रेल तेज गति से उनकी बस की और आ रही है अपने साहस और समझदारी का परचाय देते हु आई रुचिता के इस साहस और बहादुरी के लिए उसे जीता चोपड़ा अवाड दिया गया अब यहां पर हम क्या देखते हैं बटा रुचिता जो आठ वर्षी वालिका है उसने एक ट्रेन धुर्गटना में अपने बस धुर्गटना में दो विद्यार्थियों की जान बचाई बटाई ने ट्रेन आ रही थी ट्रेन तेजगती से सामने किया और आ रही थी तो उसने क्या किया बस की खिड़की से दो विद्यार्थियों को बाहर फेक दिया और खुद भी बाहर कूद गई अब हम देखेंगे यहां पर आग में कूद कर बचाई भाई की जान य हिम्मत दिखाई अपने छोटे भाई को बचाने के लिए घर के अंदर गई और भाई को कंबल में लपेट कर बाहर रही इस हाथ से में उनका घर पूरी तरह जलकर बरबाद हो गया सुखह दिया रहा कि उनकी जान बज़ गई अंजलिका के इस महतपूर कारे के लिए उसे रा नन्य भाई को बचाकर आख से बाहर ले आई तेरा वर्ष के दिशान्त ने चोर को पकड़वाया यह घटना पंच कूला हर्यारा किये पंच कूला के तेरा वर्ष के दिशान के घर में चोर आ गय थे दिशान के पिता ऑफिस जा चुके थे एक अजनभी उनके घर आया और दिशान्द अपनी मां की आवाज सुनकर दूसरे कमरे से आया, उसने अपनी मां को छुडाने के लिए चोर के पैर पकड़ लिये, मौका देखते ही उसने चोर का पैर खीच कर उसे गिरा दिया और उसका चाकू छिन लिया, दिशान्द वह उसकी मां ने चोर की खुब पिटा दूसरे कमरे में आया, उसने अपनी मां को छुडाने के लिए चोर के पैर पकड़ लिये, मौका देखते ही उसने चोर का पैर खीच कर उसे गिरा दिया और उसका चाकू छिन लिया, दिशान्द वह उसकी मां ने चोर की खुब पिटाई कि और उसे पुलिस के हवाले कर दि चांद की सूजबुच के लिए उसे रास्टी विर्दा पुरुषकार दिया गिया, पेस नमर 38, खुद की जान देकर बचाई दोस्तों की जान, यह बात नाकपूर, महराष्ट के नाकपूर सहर की है, नाकपूर के 15 वर्ष के गौरव की कहानी सबसे अलग है, जून 2014 में ज चार दोस्त खेल रहता, चानला के एक दोस्त का पैर पानी में फिसल गया और वह डूबने लगा, सभी उसे बचाने की जहीन में पानी में डूबने लगे, उस समय गोरव उन्हें बुलाने के जहीन के पास गया, तो उसने अपने दोस्तों को डूबते हुए देखा, एक ए बेटा नाकपूर का 15 वर्ष का गॉर्ण नाम का बाला के जिसने जीन में डूपते हुए अपने तीन दोस्तों की जान बचाई और चौथा दोस्त को वह बचाने एक चाहर आता लेकिन वह खुद ही जीन में डूप गया बेटा कि वह तीन दोस्तों को बचाते बचाते इतना थक गया था कि उसकी वाड़ी में अब वो कैपसिटी वो स्टैम्ना नहीं रह गया था बदमाशों के मनसूबों को नाकाम किया यह बाद उत्तर प्रिदेश के लखनाउ सहर किया लखनाउ में मड़ी यह सिद्भरत पुन निवासी सचिकान पांडे और लन्ली पांडे की 14 वर्षी बेटी अंशिका पांडे आम दिनों की तरह साइकल से विद्याला जा रही थी घर से थोड़ी दूर पर एक स्चुवी चलक ने पता पूछने के बाले अंशिका को रूका अंशिका के पता बताने पर चलक ने उसे पीछे बैठे वैक्ति को पताने की लिका वह बैठे वैक्ति ने चाकू से वार कि अंशिका का हार जख्मी हो गया लेकिन वह मुकाब्ला करती रही तभी अंशिका के एक सही लिया आगए जिससे बदमाश रड़का भाग गये डॉक्टर बने की चाहर रखने वाले अंशिका का मानना है कि इस तरह किस्तिती जिस भी जान बचाई बल्कि दूसरों की भी जान बचाई हमें भी कुछ ऐसा काम करना चाहिए जो हम जिससे हम आदर्ष के लोगों के सामने आदर्ष के श्टोत बन सके लोग हमें जाने और हमारा नाम उबेटा कभी भी अपनी सोड़िवज और हिम्मत नहीं खोनी चाहिए कैसी भ लगा जाता है और अपनी लाइफ में उसे कभी असफलता नहीं मिलती तो आज का यह चाहिए आज के सब्सक्राइब करें इसके नेक्स एक्सराइज जो भी है उसको अपने नेक्स वीडियो में कंटिन्यू करेंगे आई हूप आपको लेसन बहुत अच्छा लगा होगा क्यों आप लोगों के समान छटी-छटे बच्चों के उपर ही अधारीत है जिसके बारे में हमने पढ़ा आपने नेक्स वीडियो में हम इसके एक्सराइज कंटिन्यू करेंगे इस्टुरेंट्स आपको कोई डाउंट लगता है तो आप पूछ लेना बिटा ओके स्टुरेंट्स और गुड़ी विटा